हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, अगर आप भी इस कंफ्यूजन में हैं कि हम अपने Semester Exam की कॉपियां हिंदी में लिखें या English में लिखें, या सर हिंदी और English Mix करके लिखें, हिंदी में लिखने पर ज़्यादा बेहतर अंक मिलेंगे या English में लिखने पर ज़्यादा बेहतर अंक मिलेंगे, या हिंदी और English दोनों को Mix करके लिखने पर हमें ज़्यादा बेहतर अंक मिलेंगे, तो डियर स्टूडेंट्स ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए है। वीडियो को कंप्लीट ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि कॉपियां हिंदी में लिखनी चाहिए English में लिखनी चाहिए। तो डियर स्टूडेंट्स, आप हिंदी या English दोनों में से कोई भी लैंग्वेज चूज कर सकते हैं, किसी में आप कॉपियां लिख सकते हैं। आप जबकि जानकारी के लिए हम ये बता दें कि आपके Semester Exam का जो पेपर होगा, जो क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा, उसमें आपको आपका पेपर English में भी मिलेगा और हिंदी में भी मिलेगा। मीन्स आपका पेपर English में रहेगा और उसका हिंदी अनुवाद भी उसमें दिया रहता है। तो ये इसीलिए दिया रहता है कि कोई बच्चा अगर English में पेपर देना चाहता है तो English में पेपर दे और हिंदी में पेपर देना चाहता है तो हिंदी में पेपर दे। अब बात यह है कि आपको सुविधा ज़्यादा किसमें होगी, आपके लिए ज़्यादा अच्छा कौन सा रहेगा। तो डियर स्टूडेंट, जाहिर सी बात है कि अगर आप स्टेट बोर्ड के स्टूडेंट्स रहे हैं, मींस अगर आपका बैकग्राउंड हिंदी मीडियम का रहा है और आपने सेमेस्टर में आ करके हिंदी में ही पढ़ाई करी है, तो जाहिर सी बात है कि आपको हिंदी ज़्यादा अच्छे से तैयार होगी, तो आपको अपना पेपर हिंदी में देना चाहिए। Marks अच्छे मिलेंगे इस लालच में आपको English में लिखने का प्रयास अब नहीं करना चाहिए, नहीं तो उस सिचुएशन आप, उस सिचुएशन में आपके लिए थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगी। तो अगर आपका बैकग्राउंड हिंदी मीडियम का है, आपका सिलेबस आपको हिंदी में तैयार है, तो आप लोग अपनी कॉपी हिंदी में लिखेंगे, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, Marks आपको उतने ही हिंदी में भी मिलेंगे जितने आपको English में मिलते हैं। अब अगर आपका बैकग्राउंड English मीडियम का है, आप सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट रहे हैं, उस सिचुएशन में जाहिर सी बात है कि आपको English ज़्यादा अच्छे से तैयार होगी, तो आपको अपना पेपर English में देना चाहिए, उसमें किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं होगा। अब बात होती है Mix करने की। क्या सर हिंदी और English को हम मिक्सअप करके पेपर दें तो उससे कोई इफेक्ट पड़ेगा? तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आप अपना पेपर हिंदी में दे रहे हैं तो बीच-बीच में आप English वर्ड्स यूज कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि टेक्निकल पढ़ाई आप कर रहे हैं, इंजीनियरिंग पढ़ाई आप कर रहे हैं, उसमें बहुत सारे वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनकी हिंदी कुछ ज़्यादा कठिन होती है, English ज़्यादा आसान होती है। तो हिंदी शब्दों के साथ साथ या हिंदी में पेपर देने के साथ साथ बीच-बीच में आप English शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं, या English सेंटेंस भी आप यूज कर सकते हैं, या कोई हेडिंग है तो उस हेडिंग का जो मीनिंग है वो English में भी आप वहाँ लिख सकते हैं, उससे ज़्यादा अच्छा इफेक्ट आपके पे, आपके कॉपी पर पड़ेगा और आपको उससे अच्छे अंक प्राप्त होंगे। तो हिंदी के साथ साथ आप English को Mix कर सकते हैं बीच बीच में, ठीक है ना। और अगर कोई क्वेश्चन ऐसा है जो आपको हिंदी में आता ही नहीं है तो उस सिचुएशन में उसको छोड़ने से अच्छा है कि आप उसको English में ही कर लें, ठीक है। तो आप हिंदी के साथ English Mix कर सकते हैं, बीच बीच में कोई सेंटेंस, कोई वर्ड या जितनी भी हेडिंग आप बनाएंगे उस हेडिंग में उसकी English भी आप मेंशन करेंगे, तो इससे आप पे अच्छा इफेक्ट पड़ेगा आपकी कॉपी पर और आपको ज़्यादा अंक वहाँ पे प्राप्त होने की संभावना बनी रहेगी। अब अगर आप English मीडियम के स्टूडेंट हैं तो English के साथ हिंदी Mix करना ये मुझे समझ में नहीं आता है और ये ठीक भी नहीं है।
अगर आप English यूज़ कर रहे हैं, English में आंसर लिख रहे हैं, तो उसमें Hindi लिखने की ज़रूरत नहीं है, वो एक ऑड कॉम्बिनेशन हो जाता है और वो ठीक नहीं होता है। इस बात का ध्यान रखेंगे कि अगर आप English में अपना क्वेश्चन पेपर दे रहे हैं तो उसमें बीच बीच में Hindi ऐड करेंगे तो अच्छा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ऐसा आप लोग करने से बचिएगा। बाकी लास्ट में यही है कि भाई हर एक टीचर यही बोलते हैं कि भाई क्वेश्चन छोड़ने से अच्छा है कि कुछ ना कुछ तो हमें करके ही आना ही, तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। अब बात ये होती है कि सर Hindi में ज़्यादा अच्छे नंबर मिलते हैं कि English में? यार कंटेंट अगर सही है तो चाहे आप Hindi में लिखे हो चाहे आप English में लिखे हो, ये लिटरेचर का पेपर तो आप नहीं दे रहे हैं, ये आप टेक्निकल सब्जेक्ट हैं, आपके मैथ्स है, केमिस्ट्री है, तो इसमें तो फैक्ट्स पे नंबर मिलते हैं। वो फैक्ट आप Hindi में लिखें या English में लिखें, उससे किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं हुआ। आपके सीनियर्स या कुछ लोग ये सजेस्ट कर सकते हैं कि English में लिखने पर ज़्यादा बेहतर अंक मिलता है, तो ऐसा कुछ खास नहीं है। हाँ, थोड़ा बहुत इफेक्ट पड़ता जरूर है अगर आप English में लिखते हैं, लेकिन Hindi के साथ अगर English को आप वहां पर मेंशन करते हैं, लिखते हैं, तो वो अच्छा हो जाता है, बेहतर हो जाता है। कुल मिलाकर के हम आपसे ये कहना चाहेंगे कि एग्जाम के समय में कुछ नया ट्राई करने का प्रयास आप बिल्कुल मत करिए। एग्जाम कॉपी में जैसा आपका प्रिपेयर है, जैसा आपको आता है, जैसा आपका बैकग्राउंड है, उसी हिसाब से आपको पेपर देना है, दिमाग में सेट कर लेना है, बिल्कुल परेशान नहीं होता है। अब आपको ऐसे भी पता है यार, जैसे आप अप्लाइड मैथ फर्स्ट का पेपर देने जा रहे हैं या थर्ड का पेपर दे रहे हो, तो मैथ में बहुत ज़्यादा Hindi और English में मतलब होता ही नहीं, तो उसमें English में ही आप लिख दीजिए, English में ही शब्दों का प्रयोग करिए तो ज़्यादा बेहतर होगा। I hope आप हमारी बात को समझ पाए होंगे कि आप अपना पेपर Hindi में भी दे सकते हैं, English में भी दे सकते हैं। Hindi के साथ English को Mix करके अगर आप चलेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा, लेकिन English के साथ Hindi Mix करते हैं तो आपके लिए बेहतर नहीं होगा, ये एक ऑड कॉम्बिनेशन हो जाता है। बाकी डियर स्टूडेंट्स, I hope आप सभी लोगों को हमारी बातें क्लियर हो गई होंगी, समझ में आ गई होंगी। अगर आपको ये भी कंफ्यूजन है कॉपी हमें कैसे लिखनी चाहिए जिससे हमें ज़्यादा अच्छा नंबर मिले, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, मैं आपकी हेल्प करने का प्रयास करूंगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जिसमें अप्लाइड मैथ फर्स्ट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं, उसको आप सभी लोग जाकर के क्लिक करके वहां से पढ़ाई कर सकते हैं। बाकी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।